फात्मा जिना टाउन की एक और बहुत फी प्राइम लोकेशन सामने ये अबादी है और ये भी अबादी है जी ये देखेंगे वो सामने एक स्कूल बना हुए जी चालिस चालिस फूट की मैटल कारपेट रोड है जी दो कनाले इकठी आई है जी मरपस जी फात्मा जिना टाउन ब्लाक एच की जी बड़ी जबरदस लोकेशन है जी आज की इनवेस्टमेंट मैं कहता हूँ आप भूल जाएंगे जी आप जो बाहर प्राइवेट महलों में ल कनालें है जी उस घर के से पहले और फिर 251 और 252 नंबर जी साट लाक रपे एक कनाल के डिमांड है जी और साट लाक रपे दूसरी कनाल के डिमांड है जी अगर हम बात करते हैं कि यह है कहां पर लोगों का स्वाल होता है जी कि ये कहीं अंदर होगी जी ये रोड से बहुत दूर होगी जी ये घरों के दरमियान आपको देखें हूर मीग, हूर घी मिलके ये बॉाइलर से नजर आ रहे हैं जी आप देख लें विहाडी रोड से करीब है जी और अगर ये साइड मैं बताओं कि इस साइड पर इन घरों की तरफ जाएंगे तो पिर आप सदरन बाइपास भी करीब है जी बाबर बाइपास चोक से करीब है जी देखें वो सामने रोड है जी ट्रैफिक अगर आप नोट करें वीडियो में मैं जूम कर देता हूँ ताके आपको असानी हो विहाडी रोड से बिलकुल करीब हूर गी मिल के सामने देखें जी वो एक गाड़ी जा रही है जी और हम नमबर देख लें जी नमबर का हमें मुगालता ना हो जी ये 217 नमबर है जी थोड़ा सा मुझे लगता है कि एक गली का हम फरक के खड़े है जी वो गली हो सकती है जी ये थो 217 है जी मैं आपको दिखा देता हूँ फिलाला वो देखने रोड है जी फात्मा जिना टाउन ब्लाक एच जी तकरीबन देखें जी लोग पो शेरिया है काड़ियों वाले लोग रहते हैं जी ब्लाक एच फात्मा जिना टाउन जी 251 और 252 नमबर मैप से आप देख सकते हैं जी एक एक कनाल के दो कठे प्लाट हैं जोड़ी है जी ने जी ये थोड़ी सी गलती हुई है जी हम अभी इसके एडिटिंग कर दें जी आपको बता दें जी ये पहले मैं खड़ा था उस मकान के पास 251 और 252 नमबर मैंने बताया थे जबके प्लाटा 242 और 243 नमबर टकर पे ये 243 है जी और इसके साथ जो 242 है जी वो स्कूल बना हुए जी दुकाने बनी हुई है जी घर बने हुए जी ये कुछ खेट नज़र आएंगे जी सामने आप देखेंगे जी ये इस घर के दरम्यान में उन आपको हूर मिलके जो है बोईलर दिखाये जी जो के विहारी रोड से करीब है ये आप देखेंगे जो टावर है ये विहारी रोड पर लगाऊ हुए जी यहां से देखेंगे जी फिर ट्रैफिक आपको कुछ नजर आ रही है जी जूम मैं जो है वो इसलिए भी नहीं कर रहा है कि विडियो का थोड़ा रिजल्ट खराब हो जाता है जी 243 और 42 प्लाट नंबर जी टी इस टकर में जी ये जो रोड़ आ रही है इससे मैं आया हूँ और ये प्लाट जी 243 दो सो ब्लाट एक कनाल के दो प्लाट जी साट लाख रपे एक प्लाट की डिमान ले जी जो कि सिरफ तीन लाख रपे पर मरला बनता है जी और ज़ी आख उसे लेने के बाद आप इसे स्कूल बना सकते हैं घर बना सकते हैं कुछ डेरा बना सकते हैं रहेश बना सकते हैं कमर्शल इसे यूज नहीं की आ जा सकता, स्पेशली तwy तुकान वगारा के ह segúnे से स्कूल आलरेडी नुखे स्कूल की कई प्राचे बनी हुई है जो कि सिराज साब उसके ओनर हैं जी तो स्कूल बनाने की परमिशन होगी तो ये स्कूल बनाए गए हैं तो हमारे आज एक दोस ने हमें रिक्वेस्ट की थी हम उनके लिए आये थे जी दो कनाल कठी आ गई है जी ये दोनों कोई दोस मिलके ले सकते हैं जी प्राप्टी बैंक ओफिशल की जानब से मुहमद अर्शद जी आज आपको फात्मा जनाह टाउन जो के MDA का एक प्रोजेक्ट है 54 से 55 मुर्बों में ये प्रोजेक्ट है जी जिसको विहारी रोड विहारी चोक से फर्स्ट गेट है इसका सेकंड गेज इसका सुल्तान गीमिल के पास और फिर इसका बाबर चोक से मुड़कर दाएं हाथ जब हम सदरन बाइपास पे जाएंगे फिर इसका केट है सदरन बाइपास पर इसके और भी केट हैं जी दुनिया पर रोड भी से लगता है और 17 कसी नहर वाली रोड भी इसे लगती है कुछ इसमें कच्छी बादियां भी हैं जी जिसना ये साथ आप दाएबाएं देख रहे हैं जी ये सामने एक भाना बना हुए जी मगर ये आपको कलूनी का प्लाट दिखा रहे हैं सुसाइटी का जी गफूर साब हमें ये प्लाट विजट करवाने हैं जी 243 और 42 नमबर जी फात्मा जना टाउन का जी बी ब्लॉक का जी अपना एच ब्लॉक का हाँ जी आही प्लाट बाने के ना जी दोनों तरताली ते बेया ली आगे जाना को प्लाट वेखन जब आस जलो हो कर अचा जी जलो प्लाट ना बहुत भाया ठीक है जी गफूर साब रोजे की आलत में हमाने साथ आए हैं जी और ठाक गए हैं जी फिर हम दोबारा आएंगे जी दो कनाल के प्लाट जी कनाल की कठी जी ये खोबसुरत कोठी या और विहाडी रोड बिलकुल खरीब है जी पांच मरले का जो प्लाट है ब्लॉक एच में पांच से छे लाख रपे पर मरले का रेट है जी उस हिसाब से आप देख लें कि ये एक करोड बीस लाकी एक कनाल होनी चाहिए जबके इतने में आपको दो कनाले मिल रही है जी विडियो का यहां हम एंड करते हैं जी आपने अगर ये कनाल एक जा दो लेनी हो हम से रापता कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मैंने नंबर दिया हुए जी मुझे इजाज़त दीजिए जी अल्लाफिज जी